Hello students, welcome to you all. Today we are going to discuss question answer of poem The Snake Trying. It is 9th class poem. 9th class की ये पोइम है, ठीक है, The Snake Trying. इसके हम क्वेश्चन आंसर करेंगे वन बाय वन, तो ध्यान से समझे सभी स्टूडेंट्स। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड को शेयर करना मत भूलो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखें, what is the snake trying to escape? Poet, what is the snake trying to escape from? जो स्नेक है, सांप है, वो ट्राइंग कोशिश करता है टू एस्केप बचने की, फ्रॉम से, किससे बचने की स्नेक कोशिश करता है। तो आंसर कैसे लिखोगे आप? The snake is trying to escape from the stick. जो सांप है वो कोशिश कर रहा है किससे बचने की, फ्रॉम the stick, छड़ी से बचने की कोशिश कर रहा है। सेकंड क्वेश्चन देखें, is it a harmful snake? क्या ये नुकसान वाला हार्मफुल स्नेक है, ठीक है ना, नुकसान पहुंचाने वाला स्नेक है। What is its colour? इसका कलर कैसा है? आंसर कैसे लिखोगे? No, it is not harmful snake. नहीं, ये हानिकारक स्नेक नहीं है, हार्मफुल नहीं है। इट्स स्मॉल साइज, इसका छोटा सा साइज, रेंडर it, इसकी सहायता करता है हार्मलेस, हार्मलेस होने में, इवन टू द चिल्ड्रन, बच्चों के लिए भी, ठीक है, इसका छोटा सा साइज है ना, वो बच्चों के लिए भी हानिकारक होता है, सॉरी हानिकारक नहीं होता, वो हार्मलेस होता है, नुकसान रहित होता है। The snake is green in colour, snake का कलर कैसा है? ग्रीन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखें, the poet finds the snake beautiful. Poet को पोइट क्या सोचता है कि स्नेक बहुत ब्यूटीफुल है, ठीक है। फाइंड द वर्ड, आपने वर्ड्स ढूंढने हैं, ही यूजेस, जो यूज करता है, ही कौन? पोइट। पोइट यूज करता है टू कन्वे इट्स ब्यूटी, इसकी ब्यूटी दिखाने के लिए, इसकी सुंदरता दिखाने के लिए पोइट कौन से वर्ड्स यूज करता है? तो आप आंसर कैसे लिखोगे? The words the poet uses to convey the snake's beauty are beautiful and graceful. तो पोइट दो वर्ड्स यूज करता है ये दिखाने के लिए, क्या दिखाने के लिए? स्नेक की ब्यूटी दिखाने के लिए, ठीक है ना। स्नेक की सुंदरता दिखाने के लिए पोइट यूज करता है ब्यूटीफुल और ग्रेसफुल। ग्रेसफुल और ब्यूटीफुल ये कोमा में बंद क्यों है? क्योंकि जो ये पोएम में वर्ड्स जैसे पोइट ने यूज किए हैं, हमने सेम टू सेम वही यूज किए हैं, कोई इनमें मॉडिफिकेशन नहीं किया, कोई चेंज नहीं किया, इसलिए ये कोमा में बंद है, ठीक है।
आपने ऐसे ही कोमा में बंद करके लिखना है। फोर्थ क्वेश्चन देखें, what does the poet wish for the snake. Poet की क्या इच्छा है स्नेक के लिए, ठीक है ना, स्नेक के प्रति क्या कामना है पोइट की, क्या इच्छा है, कैसे लिखोगे answer? The poet wishes that, poet की इच्छा है the snake be left unharmed, कि स्नेक को छोड़ दिया जाए, अनहार्म्ड बिना नुकसान पहुंचाए स्नेक को छोड़ दिया जाए। He wants it to go, वो चाहता है इसका जाए वो ओवर द वाटर, पानी के ऊपर से, इनटू द रीड्स, रीड्स यानी सरकंडे, टू हाइड, अपने आप को छिपाने के लिए वो पानी के ऊपर से सरकंडों में जाए, ठीक है ना। सरकंडे क्या होते हैं? सरकंडे एक तरह से तना होता है, यानी स्टिक साइज होती है जो अंदर से खोखली होती है, ठीक है ना, उसको सरकंडे बोलते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखें, where was the snake before anyone saw it and chased it away. जब तक कोई उसको देख नहीं लेता या उसको चिढ़ाता नहीं है तब तक स्नेक कहाँ था, ठीक है। Where does the snake disappear, और स्नेक डिसअपियर कहाँ हो जाता है, अदृश्य कहाँ हो जाता है। ये आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ था। तो कैसे लिखोगे आप? The snake was laying on the sand, जो सांप है वो सैंड के ऊपर लेटा हुआ था। टिल समवन साइट, कब तक? जब तक किसी ने उसको नहीं देखा। And again chased it away, और इसको चिढ़ाया नहीं, यानी इसका पीछा नहीं किया। The snake disappear, snake disappear हो जाता है, दृश्य हो जाता है। इन द रिपल्स, रिपल्स क्या होती हैं? वेव्स ऑफ द वाटर, पानी की लहरों में वो डिसअपियर हो जाता है। Among the green reeds, among मतलब बीच में, ग्रीन हरी, रीड्स यानी सरकंडे, ठीक है, हरे सरकंडों के बीच में वो पानी की लहरों के बीच में डिसअपियर्ड हो जाता है, ठीक है। ये आपके फि-, अ, पांच क्वेश्चन आंसर थे। अब जो सेकंड पार्ट में आपको दिया हुआ है, find out as much as you can about different kinds of snake. आपको ढूंढना है कि डिफरेंट काइंड ऑफ स्नेक्स कैसे होते हैं, अलग-अलग प्रकार, अ, जो स्नेक हैं वो डिफरेंट प्रकार के होते हैं, हार्मलेस भी होते हैं, हानिकारक हार्मफुल भी होते हैं, ठीक है ना। तो आपने डिफरेंट काइंड ऑफ स्नेक्स ढूंढने हैं from books in library, library से बुक लेके, और फ्रॉम द इंटरनेट या इंटरनेट की मदद से, ठीक है। आर दे ऑल पॉइजनस, आपने ये ढूंढना है कि क्या सभी पॉइजनस होते हैं, जहरीले होते हैं। Find out the name of some poisonous snake, और आपने ढूंढने हैं, फाइंड करने हैं क्या नेम सम पॉइजनस, पॉइजनस यानी जो जहरीले सांप होते हैं, जो जहरीले सांप होते हैं उनके सांपों के नाम आपने नोट करने हैं, ठीक है।
आंसर कैसे लिखोगे आप इसका? No, all the all snakes are not poisonous. सभी स्नेक पॉइजनस नहीं होते, हानिकारक नहीं होते, यानी जहरीले नहीं होते। हानिकारक नहीं आएगा, पॉइजनस यानी जहरीले। सभी स्नेक जहरीले नहीं होते। Some of the poisonous snake, कुछ पॉइजनस स्नेक आर हैं, कौन से कौन से हैं? इंडियन कोबरा, जो भारतीय कोबरा सांप है वो सबसे जहरीला होता है। कॉमन क्रेट, कॉमन क्रेट जो सांप है वो भी जहरीला होता है। रुसेल्स विपर, ये भी सांप जहरीला होता है। And saw scaled viper, saw scaled viper ये मोस्टली दक्षिण अफ्रीका, पाकिस्तान, श्रीलंका, ये ड्राई एरिया में मिलता है ज़्यादातर, काफ़ी जहरीला होता है, ये पॉइजनस स्नेक होता है। तो ये आपके सभी इस पोएम के क्वेश्चन आंसर थे। I hope you all understand these questions. Thank you very much.